वो 1981 में लाहौर के एक अराई घराने में पैदा हुए। इसने एचिसन कॉलेज में अपनी तालीम हासिल की। बाद में वो लंदन चले गए, जहां से इन्होंने वेलिंगटन कॉलेज में दाखिला लिया। अपनी बैचलर डिग्री के लिए लंदन यूनिवर्सिटी और इकोनॉमिक्स में ग्रेजुएशन मुकम्मल किया। इसके बाद वो बरतानिया की BPP university गए, जहां से इसने कानून में डिप्लोमा किया। वो सियासतदान के अलावा बैरिस्टर भी हैं। इनके वालिद मोहम्मद अजहर एक सियासतदान हैं जो pakistan tehreek e insaf से वाबस्ता हैं। इन्होंने माजी में पंजाब की गवर्नर की हैसियत से भी खिदमात अंजाम दी और वो लाहौर के अहम सियासतदान रहे। हमाद ने 2011 में सियासी मैदान में कदम रखा और अपने वालिद के नक्शे कदम पर चल पड़े। 2013 में इन्होंने पहली बार PTI के टिकट पर हल्का NA 121 के आम इंतखाबात में हिस्सा लिया, लेकिन बदकिस्मती से वो बड़ी कामयाबी हासिल ना कर सके और अपने मुखालिफ से हार गए। इनके मद्दे मुकाबिल मेहर इश्तियाक ने PMLN के पार्टी टिकट पर ये नशिस्त जीती। 2013 के आम इंतखाबात में इन्होंने एक बार फिर किस्मत आजमाई और PTI की पार्टी के टिकट पर भारी अक्सरियत से वोट हासिल कर लिए। इन्होंने लाहौर के हल्का NA 126 से इलेक्शन लड़ा। MNA की हैसियत से हलफ उठाने के बाद इन्हें इमरान खान की काबीना में बहुत सी ज़रूरी वजारतें दी गई। हलफ उठाने के बाद इन्हें 11 सितंबर 2018 को इमरान खान की काबीना में वज़ीर मुमलिकत बराए रेवेन्यू मुकर्रर किया गया। 11 जून 2019 को इन्होंने असम्बली में सालाना बजट पेश किया।
जुलाई 2019 तक वो इस ओहदे पर रहे, जिसके बाद इन्हें एक और वजारत दी गई। 8 जुलाई 2019 को hammad azhar को वफाकी वज़ीर रेवेन्यू बना दिया गया। अगले दिन इन्होंने हलफ लिया और इन्हें डिवीजन और इक्तिसादी अमूर का वज़ीर मुकर्रर किया। 6 अप्रैल 2020 को इन्हें इक्तिसादी अमूर के वज़ीर के ओहदे से बरतरफ करके पैदावार और सनत का वज़ीर बना दिया गया। इन्होंने असम्बली में 7,294.9 बिलियन मालियत का सालाना कोरोना बजट दिया। 29 मार्च 2021 को इन्हें एक और ज़रूरी वजारत, वजारत ख़जाना अता की गई। वज़ीर आज़म इमरान खान के हुक्म पर साबिक वज़ीर ख़जाना हफीज़ शेख की जगह hammad azhar को तैनात किया गया था। इन्होंने 16 अप्रैल 2021 तक इस ओहदे पर खिदमात अंजाम दी। 17 अप्रैल 2021 को हमाद को तवानाई का वज़ीर बनाया गया, जो गर्दिशी कर्ज़ों में इजाफे की वजह से सबसे पेचीदा वजारत बताई जाती है।